आज हम आपको बनाकर दिखाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट तीन प्रकार की गुजिया।
नमस्कार दोस्तों, मैं ruchiverm, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आपको हमारे वीडियो कैसे लगते हैं प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए।
गुजिया रेसिपी बनाने के लिए हम दो बड़े कप मैदा लेंगे। मैदे को हमने पहले ही चाल लिया है। मैदे को हमने एक बड़े बर्तन में डाल दिया है जिससे इसका हम आटा गूँथ लें। मैदे को अगर हम नाप के बताएं तो हमने 300 ग्राम मैदा लिया है। मैदे में हम मोया लगा लेंगे। मोया लगाने के लिए हमने आधे कप से भी कम रिफाइंड लिया है। इसे हम बीच में डाल देंगे। रिफाइंड को हम आटे में पूरा डाल देंगे और इसे इस तरीके से हम इसका मोया लगा लेंगे। मोया लगाने के बाद अगर आटे को हम मुट्ठी से ऐसे बांधेंगे, अगर ये बन जाती है तो मोया अच्छे से लगा। अभी हमारा मोया अच्छे से नहीं लगा, इसमें थोड़ा सा रिफाइंड हम और डालेंगे। इसमें हमने लगभग एक बड़ा चम्मच रिफाइंड डाला है और इसे फिर से हम मोया लगा लेंगे। अब मोया हमारा अच्छे से बन चुका है। अगर आटा मुट्ठी में इस तरीके से बांधने से अच्छे से बंध जाता है तो मोया बहुत अच्छे से लग चुका है। अब हम हल्के गुनगुने पानी से इसका आटा तैयार कर लेंगे। मोया लगे आटे में हमें ठंडे पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है, या तो हमें गर्म पानी का यूज़ करना है या हमें नॉर्मल पानी का यूज़ करना है। गुजिया बनाने के लिए आटे को हमें बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं गूँथना और बहुत ज़्यादा हमें इसे मुलायम भी नहीं गूँथना है। हमने बिल्कुल नॉर्मल तरीके से आटे को अच्छे से गूँथ लिया है। आटा बहुत ही अच्छे से मुलायम हो चुका है। अब इसे एक हम बाउल में रख देंगे और इसे हम 10 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। आप इसे बाउल में रख सकते हैं या आप इसे हल्के गीले कपड़े में लपेट के भी रख सकते हैं। गुजिया में ड्राई फ्रूट्स आप अपनी मनपसंद अनुसार कोई भी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। 10 से 12 हमने काजू लिया, इसे हम मीडियम साइज़ में काट लेंगे। 7 से 8 बादाम ली, इसे भी हम मीडियम साइज़ में काट लेंगे। एक बड़ा चम्मच कसी हुई गरी, एक चम्मच किशमिश, एक बड़ा चम्मच हमने चिरौंजी ली है। इन सभी ड्राई फ्रूट्स को हम पैन में डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स को बिल्कुल हम स्लो आंच में इसे फ्राई कर लेंगे। गुजिया में हम ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करके डालते हैं तो गुजिया काफ़ी स्वादिष्ट लगती हैं और गुजिया को हम एक महीने तक बाहर रखकर आराम से इसे खा सकते हैं। अगर ड्राई फ्रूट्स को हम फ्राई नहीं करते हैं और गुजिया को हम ज़्यादा दिनों तक रखते हैं तो गुजिया में फफूंद लग जाती है। ड्राई फ्रूट्स को हमने पाँच मिनट की स्लो आंच में अच्छे से फ्राई कर लिया है। इसे हम थाली में निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब उसी पैन को हम साफ़ कर लेंगे। अब इसमें एक बड़ा कप हम दूध लेंगे और इसे पैन में डाल देंगे। साथ ही हम एक बड़ा कप मिल्क पाउडर लेंगे, इसे भी हम दूध में डाल देंगे।
दूध में अच्छे से हम मिल्क पाउडर को मिला लेंगे, जिससे इसमें कोई भी गुठलियाँ ना रहें। चम्मच से इसे हम बराबर मिला लेंगे। दूध में अच्छे से मिल्क पाउडर घुल गया है। फ्राई पैन को अब हम गैस पे चढ़ाएंगे। इसे हम बिल्कुल धीमी आंच पे पकाएंगे। इसे हमें बराबर चलाते रहना है, क्योंकि दूध काफ़ी अधिक गाढ़ा और ये बहुत जल्दी चिपकने लगेगा। अब इसी दूध में हम एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। घी हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि मिल्क पाउडर में चिकनापन बहुत कम होता है। घी को हम अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप मिल्क पाउडर में घी नहीं डालना चाहती तो आप इसमें मत डालिएगा। ये देखिए हमारा खोए की तरह बिल्कुल ये गाढ़ा होने लगा है। इसे हमें बराबर चलाते रहना है। मिल्क पाउडर जो साइड में चिपका उसे हम छुड़ा लेंगे। इसे हमें बराबर चलाते रहना है। मिल्क पाउडर को पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे। मिल्क पाउडर से खोया बनकर तैयार है। अब इसे प्लेट में निकाल कर ठंडा होने के लिए हम रख देंगे।
ड्राई फ्रूट्स भी ठंडे हो चुके हैं। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स हम निकाल कर अलग कर लेंगे। खोया भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब इसे हम ड्राई फ्रूट्स में मिला देंगे। अब इसमें हम तीन चम्मच पिसी हुई चीनी डालेंगे। ध्यान रखिएगा, मिल्क पाउडर काफ़ी मीठा होता है, इसीलिए हमें स्वाद अनुसार ही इसमें चीनी डालना है। मावा और ड्राई फ्रूट ठंडे हो जाए तभी हमें चीनी मिलाना है, नहीं चीनी पिघलने लगेगी। सभी चीज़ें अच्छे से मिल चुकी हैं। अब इसमें कुटी हुई हरी इलायची हम डाल देंगे। इसे हम मिला लेंगे। अब हम सौंठ वाले गुजिया के मसाले की तैयारी कर ले रहे हैं। सौंठ की गुजिया बनाने के लिए हमने एक बड़ा चम्मच सौंठ ली है। इसे हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसे बिल्कुल हम स्लो आंच में भून लेंगे। इसे हल्का सुनहरा कलर आने तक हम भूनेंगे। सौंठ को हमें तेज़ आंच में नहीं भूनना, इसे हमें बिल्कुल स्लो आंच में भूनना है। अगर सौंठ को हम तेज़ आंच में भूनेंगे तो इसमें जलने की अकुराहट आने लगेगी। सौंठ अच्छे से भून चुकी, सौंठ का कलर भी हल्का सुनहरा हो चुका। अब इसे थाली में निकाल कर ठंडा होने के लिए हम रख देंगे। गुजिया फ्राई होने के लिए उसी कढ़ाई में अब रिफाइंड डालेंगे। सौंठ को थाली में अच्छे से फैला देंगे जिससे सौंठ जल्दी ठंडी हो जाए। सौंठ ठंडी हो चुकी, अब जो हमने ड्राई फ्रूट्स बचा के रखे थे इसमें मिला देंगे। साथ ही इसमें हम कुटी हुई इलायची डाल देंगे और इसे भी अच्छे से हम मिला लेंगे। 100 ग्राम हमने गुड़ ली है। सौंठ जब अच्छे से ठंडी हो जाए तभी हमें इसे गुड़ में मिलाना है। अगर आप गरम सौंठ में गुड़ को मिलाएंगे तो गुड़ पिघलने लगेगा। सौंठ को हम अच्छे से गुड़ में मिला लेंगे। अगर सौंठ वाली गुजिया में आप मावा पसंद करते हैं तो ही आप डालिएगा, वरना इसमें मत डालिएगा। ये गुजिया ऐसे ही बहुत स्वादिष्ट लगती है। अब इसका हम थोड़ा सा मसाला निकाल कर अलग कर देंगे।
इस सौंठ के मसाले में अब हम कच्चा पनीर मिलाएंगे। अगर आपको पनीर कच्चा नहीं पसंद है तो आप इसे फ्राई भी कर सकते हैं, पर हमें कच्चा पनीर बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसे हम सौंठ वाले मसाले में अच्छे से मिला लेंगे। जो लोग मावे की गुजिया नहीं पसंद करते हैं वो लोग पनीर की गुजिया बनाकर आराम से खा सकते हैं। जिस तरीके से हम मावे की गुजिया बनाते हैं उसी तरीके से हमें पनीर की गुजिया भी बना लेना है। पनीर में सभी मसाले अच्छे से मिल चुके हैं। आटे को हमने जो गूंथ के रख दिया था अब इसे हम खोल कर देख ले रहे हैं। दस मिनट ढकने से देखिए इसका कलर भी बदल गया और जो हमने रिफाइंड इसमें डाला देखिए चारों तरफ अच्छे से फैल चुका है। आटे में हम जितना अच्छा मोया लगाएंगे गुजिया हमारी उतनी ही अच्छी और स्वादिष्ट बनकर तैयार होंगी। आटे को हम थोड़ा और मुलायम कर ले रहे हैं, इसे और हम गूँथ ले रहे हैं। अब इसकी हम मीडियम साइज़ की इस तरीके से छोटी लोई बना लेंगे। गुजिया की लोई को हमें बहुत ज़्यादा मोटा नहीं करना, इसे थोड़ा सा हमें पतला ही रखना है। इसे हमने गोल कर लिया। अब इसको हम बेल लेंगे। इसमें हम सूखा आटा नहीं लगाएंगे, इसे हमें इसी तरीके से बेलना है। इसे हमें एक छोटी सी गोल पूड़ी की तरह बेल लेना है।
आप इसे किसी भी आकार में बेल सकते हैं। पूड़ी के जो बीच का हिस्सा हो वो पतला होना चाहिए जिसमें हम मसाला भरेंगे। आप अपने हिसाब से इसे मोटी या पतली बना सकते हैं। आपको एक दूसरी पूड़ी बेल कर दिखाते हैं जिसमें हम सूखा आटा लगाएंगे। आप इसे सूखा आटा लगाकर भी बेल सकते हैं और इसे बिना सूखा आटा लगाए भी आप बेल सकते हैं। गुजिया बनाने के लिए आप इसे किसी भी आकार में बेल सकते हैं। इसे देखिए हमने लंबे आकार में बेला और ये काफ़ी बड़ी भी है, क्योंकि हमें इसकी पूड़ी के बीच के आकार से मतलब है, वो काफ़ी पतला होना चाहिए। अब गुजिया बनाने के लिए एक हम सांचा ले लेंगे। इसमें थोड़ा सा हम सूखा आटा लगाएंगे। इसमें जितना भी एक्स्ट्रा आटा होगा उसे हम साफ कर लेंगे। अब उसी पूड़ी को हम सांचे पे रखेंगे। हमने जो मसाला तैयार करके रखा है अब इसमें हम भर लेंगे। हमने एक मीडियम साइज चम्मच मसाला इसमें भर लिया है। मसाला आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मसाला भरने के बाद गुजिया में हम साइड में इस तरीके से पानी लगा देंगे। इसे हमें चारों तरफ से अच्छे से पानी लगाना है। इस तरीके से अगर पानी लगा देंगे तो गुजिया हमारी कभी खुलती नहीं है और तेल भी हमारा नहीं खराब होता है। सांचे को इस तरीके से हम दबा देंगे। इसे हमें अच्छे से दबा देना। इसमें जितना भी एक्स्ट्रा आटा है उसे हम निकाल लेंगे। बचे हुए आटे की हम दोबारा इसकी पूड़ी बना लेंगे। गुजिया भरकर तैयार है, इसे हम निकाल लेंगे।
इसे हम थाली में रख देंगे। आपको हम एक दूसरी गुजिया बनाकर दिखाते हैं। गुजिया में हमने मसाला भर लिया है। इसी तरीके से बाकी हमने सभी गुजिया बना ली हैं। अब हम आपको दूसरी गुजिया बनाकर दिखाते हैं। इस गुजिया में हमें सांचे की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके की गुजिया बनाने के लिए हमें गोल पूड़ी की ही ज़रूरत है और वो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए पूड़ी। इसी पूड़ी में हम पनीर वाला मसाला भर देंगे। इसके चारों तरफ साइड में हम पानी लगा देंगे और एक सिरे को उठाकर दूसरे सिरे से इस तरीके से हम जोड़ देंगे। इसे हमें हल्के हाथों से इस तरीके से दबा देना है, जिससे इसकी साइडें खुले नहीं। अब हम एक कांटे वाला चम्मच लेंगे। इसकी साइडों पे इस तरीके से हम इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। इस तरीके की गुजिया बनाने में हमें एक्स्ट्रा आटा भी निकालने की ज़रूरत नहीं होती है और गुजिया बनाने में हमें काफ़ी समय भी नहीं लगता है। पनीर की गुजिया भरकर तैयार है। बाकी गुजिया भी हम इस तरीके से भर लेंगे। अब हम आपको सौंठ वाली गुजिया बनाकर दिखाते हैं। सौंठ वाली गुजिया बनाने के लिए हम एक पूड़ी लेंगे, उसे सांचे में रखेंगे। अब इसमें हम सौंठ वाला मसाला भर लेंगे। मसाला आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। सौंठ वाली गुजिया काफ़ी फ़ायदेमंद रहती और ये हमारे शरीर के अंदर की दर्द पीड़ाओं को भी अच्छे से खींच लेती है, क्योंकि सौंठ काफ़ी चीज़ों में फ़ायदा करती है। सौंठ वाली गुजिया मेरी सासू माँ को बहुत पसंद है। वो अक्सर इसे बनाकर खाती रहती हैं। जो लोग खोया नहीं पसंद करते वो इस तरीके की गुजिया आराम से बनाकर खा सकते हैं। खोए वाली गुजिया, सौंठ वाली गुजिया और पनीर वाली गुजिया, हमने तीनों प्रकार की गुजिया बनाकर रख ली है। अगर आपके पास सांचा नहीं तो आप इस तरीके से भी गुजिया को बना सकते हैं। इस तरीके की गुजिया बनाने में बहुत कम मेहनत लगती है। तेल को भी हमने बिल्कुल स्लो आंच में गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था।
अब इसमें आटे की हमने छोटी सी गोली डालकर देख ली कि तेल अच्छे से गर्म है कि नहीं गर्म है। तेल अच्छे से गर्म है। अब हम तेल में गुजिया को डाल देंगे और इसे हम मीडियम आंच में पका लेंगे। गुजिया को आप अपने हिसाब से इसे ज़्यादा हल्के सुनहरे कलर में पका सकते हैं या आप इसे लाइट कलर में भी पका सकते हैं, पर इसे हमें बिल्कुल स्लो आंच में ही पकाना है। एक तरफ से गुजिया अच्छे से पक चुकी है, इसे हम पलट देंगे। दोनों तरफ से गुजिया डार्क सुनहरे कलर में पक चुकी, अब इसे हम निकाल लेंगे। इसे हम टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे। आपको हम दोबारा गुजिया फ्राई करके दिखाते हैं। इसे हम हल्के सुनहरे कलर में पकाएंगे। इसे हमें ज़्यादा डार्क कलर में नहीं पकाना, इसे हम बिल्कुल हल्के सुनहरे कलर में ही पकाएंगे। दोनों तरफ से गुजिया अच्छे से पक चुकी, अब इसे हम निकाल लेंगे। इसी तरीके से बाकी गुजिया भी हम फ्राई कर लेंगे।
गुजिया को फ्राई करते हुए हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो रखना, इसे हमें तेज़ आंच में नहीं पकाना है। गर्मा गर्म स्वादिष्ट तीनों प्रकार की गुजिया बनकर तैयार हैं। मिल्क पाउडर गुजिया, पनीर वाली गुजिया और सौंठ वाली गुजिया। पनीर वाली गुजिया को हम आपको तोड़ के दिखाते हैं। जितनी ये देखने में स्वादिष्ट लग रही है, उससे कई गुना ज़्यादा ये खाने में स्वादिष्ट है। अब हम आपको मावा गुजिया तोड़ के दिखाते हैं। अब हम आपको सौंठ की गुजिया भी दिखा दे रहे हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लगती हैं प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। इसी तरीके से और भी रेसिपी देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।
मिलती हूँ आपसे आने वाली अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।